एवरीवन गाइस ये हमारा lecture 22 APK mod usage okay तो लास्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों को APK मोड को इंस्टॉल करना बताया था और इस लेक्चर में मैं आप लोगों को APK मोड के जो कुछ यूजेस हैं बेसिक यूसेज वो आप लोगों को बताऊंगा कि मतलब आप लोग किसी एप्लीकेशन को, कोई नॉर्मल सी एप्लीकेशन होती है जो उसको डीकम्पाइल एंड फिर रिकम्पाइल कैसे करें, वो सब चीज़ें जो मैं आपको आज इस लेक्चर में बताऊंगा, ठीक है। तो हमारे पास एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है हंक डॉट ई पी के। ये एक एप्लीकेशन है हंक टी वी जो कि पायरेटेड कंटेंट जो होता है वो प्रोवाइड कराता है, ठीक है ना। तो ये हंक टीवी नाम का एप्लीकेशन है, हम लोग इसी के ऊपर जो है अपना एक्सपेरिमेंट करेंगे और मैं आप लोगों को इसी का एप्लीकेशन के ऊपर एक्सपेरिमेंट करके जो है एप्लीकेशन को डीकम्पाइल और रिकम्पाइल करना सिखाऊंगा, ठीक है। तो गाइस APK मोड का यूज़ तो हम बहुत सारी चीज़ों में करते हैं, लेकिन जो चीज़ें लेजिट में आती हैं वो चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा जो कि यूट्यूब पर ही होगी। बाकी जैसे कि पेलोड को बाइंड कैसे करना है, APK को साइन कैसे करना है, ये सब जो है मैं आपको यूट्यूब पर नहीं बता सकता ना, तो इसका नेक्स्ट लेक्चर में मैं आप लोगों को बताऊँगा ये सब चीज़ें, मतलब जो एडवांस चीज़ें होती हैं जो आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा। अभी के लिए मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि आप लोग जो है किसी एप्लीकेशन को डीकम्पाइल और फिर डीकम्पाइल करने के बाद उसको मॉडिफाई जो करना है वो आप लोग कर सकते हैं, फिर उसको रिकम्पाइल कैसे करें, ये सब चीज़ें बताऊँगा, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो APK मोड आपके Termux में इंस्टॉल होगा, अगर आप लोगों ने मेरा लास्ट लेक्चर देखा होगा तो, नहीं देखा तो फटाफट जाके देख लीजिए। चलिए फिर तो आप लोगों को कुछ नहीं, बस एक कमांड टाइप करनी है, तो मैं आपको बताता हूँ क्या करना है आप लोगों को। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे टाइप करना है APK मोड, ये टाइप करना है, स्पेस करना है, फिर यहाँ पे हाइफन लिखना है और यहाँ पे आप लोगों को लिखना है डी। ओके गाइस, डी का मतलब यहाँ पे क्या है, डी का मतलब है डीकम्पाइलिंग। हम किसी एप्लीकेशन को डीकम्पाइल करना है, डीकम्पाइल का मतलब आप लोगों को पता ही हुआ, किसी एप्लीकेशन को खोल देना पूरा, फिर उसको खोलने के बाद आप लोग उसमें चाहो तो एडिटिंग भी कर सकते हो अपने हिसाब से उस एप्लीकेशन के अंदर, ठीक है ना, कस्टमाइज़ भी कर सकते हो उस एप्लीकेशन को अपने हिसाब से, अगर आप वो एप्लीकेशन जो है डी डीकम्पाइल हो जाता है तो, तो ठीक है ना। अभी हम जो एक एप्लीकेशन को डीकम्पाइल करेंगे और कौन सी एप्लीकेशन को डीकम्पाइल करेंगे, इस वाली एप्लीकेशन को, हंक डॉट ए पी के, ओके, जो कि मेरे इंटरनल स्टोरेज में, फ़ोन स्टोरेज में पड़ी हुई है, ठीक है ना, हंक डॉट ए पी के। तो इसी को जो है हम अभी डीकम्पाइल करेंगे, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है ना। तो हमने ए पी के मोड लिखा, हाइफन डी लिख दिया, डी का मतलब डीकम्पाइल, फिर हम स्पेस करेंगे, फिर यहाँ पे हम हाइफन आई लिखेंगे। आई को आप जो है एट्रीब्यूट मान लीजिए, ठीक है, ओके, तो आप, आपको हाइफन आई लिखना है, फिर स्पेस करना है। अब हम लोगों को जिस एप्लीकेशन को डीकम्पाइल करना है उसकी लोकेशन यहाँ पे दे देनी है, ठीक है। तो वो एप्लीकेशन कहाँ पे हमारा इंटरनल स्टोरेज के एसडी कार्ड में है। तो आप लोगों को भी जिस एप्लीकेशन को डिकम्पाइल करना हो ना उसको अपने एसडी कार्ड में ला के डाल देना, ठीक है। तो हम यहाँ पे सिंपली लिखेंगे स्लैश एस डी कार्ड, ठीक है, एस डी कार्ड के अंदर फिर स्लैश एस डी कार्ड के अंदर उस एप्लीकेशन का नाम क्या है गाइस, आप लोगों को मैं यहाँ पे एक बार दिखा भी देता हूँ, हंक डॉट ए पी के, ठीक है, हंक डॉट ए पी के हम यहाँ पे फिर लिख देंगे H U N K hunk dot A P K. इस वाली एप्लीकेशन को जो है हमें डिकम्पाइल करना है, ठीक है। तो हाइफन डी से जो है ये A P K mod hunk dot A P K को डिकम्पाइल कर देगा और करने के बाद हमें आउटपुट कहाँ चाहिए अब हम वो लिखते हैं। तो हम स्पेस लिखेंगे, फिर हाइफन डालेंगे एंड यहाँ पे लिख देंगे ओ, ओके। तो ओ से क्या हो गया आउटपुट, ठीक है ना। तो इस एप्लीकेशन को डिकम्पाइल करने के बाद हमें आउटपुट कहाँ चाहिए, तो इसलिए हमने हाइफन ओ लिखा। तो अब हाइफन ओ लिखने के बाद हम जो है अपना जहाँ पे हमें अपना आउटपुट चाहिए हम उस जगह की लोकेशन डाल देंगे। तो हमें अपना आउटपुट जो है वो एसडी कार्ड में ही चाहिए, तो हम यहाँ पे सिंपली लिखेंगे S D slash S D card, okay, slash S D card, फिर स्लैश एस डी कार्ड के अंदर जो है हमें एक फ़ोल्डर बनाना पड़ेगा, ओके। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे जो है पहले से बहुत सारे फोल्डर्स बने पड़े हैं, लेकिन आप लोगों को इसके अंदर पहले से कोई फोल्डर बना के नहीं रखना, आप लोगों को नया फोल्डर बनाना पड़ेगा और वो नया फोल्डर यहीं पर ही बनाया। क्योंकि देखिए जब भी कोई एप्लीकेशन जैसे हंक डॉट ए पी के एप्लीकेशन है ना, ये जब भी डीकम्पाइल होगी ना तो इसकी बहुत सारी फाइल्स क्रिएट हो जाएंगी, फाइल्स भी होंगी और अलग अलग फॉर्मेट्स की फाइल होंगी, तो वो सारी जो है एक फोल्डर में आके रुकेंगी। तो इसलिए हम यहाँ पर जो है एक फोल्डर बनाएंगे, ठीक है ना, इसी ए पी के मोड का ही यूज़ करके। तो आप जो है उस फोल्डर का कुछ भी यहाँ पर नाम डाल दीजिए जो फोल्डर आप लोगों को बनाना है और जिस फोल्डर के अंदर आपको जो है A P hunk dot A P के डिकम्पाइल होने के बाद चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो है कुछ भी डॉट कुछ भी डाल दें, बस कुछ भी डाल देंगे गाइस। तो आप लोगों को अपने एक फोल्डर का कुछ भी नेम डाल दें, जैसे मैंने यहाँ पे कुछ भी डाल दिया तो अब जो है हमारा कुछ भी नाम का एक फोल्डर बन जाएगा ऑटोमेटिक। ओके, यहाँ पे जो है इसमें जो है कुछ भी नाम का एक, वैसे अगर पहले से कोई फोल्डर हो तो मैं उसको डिलीट कर देता हूँ, एक बार देख लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी नाम का पहले से कोई भी फोल्डर नहीं है, ठीक है। काइन मास्टर आ गया, के से और भी कोई फोल्डर इसमें है नहीं। तो गाइस देखिए कुछ भी नाम का एक फोल्डर जो है हमारे इंटरनल स्टोरेज में बनेगा और फिर हंक डॉट ए पी के जो है ना ये डिकम्पाइल होकर इसी फोल्डर में आ जाएगा, ठीक है। चलिए फिर आप जो सिंपली कर देना एंटर। इसके बाद जो है हमारा हंक डॉट ए पी के ये कुछ ये डिकम्पाइल हो जाएगा कुछ भी नाम के एक फोल्डर में, ठीक है। तो गाइस डिकम्पाइलिंग प्रोसेस एक थोड़ा सा हैवी प्रोसेस होता है, तो इसमें थोड़ा आपको टाइम लग सकता है ना। तो देखिए हम लोग जो है वेट कर लेते हैं जब तक ये डिकम्पाइल होता है। देखिए डिकम्पाइल हो रहा है तो गाइस ओके इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है, जैसे मैं बताता हूँ मैं वीडियो थोड़ा पॉज कर दूंगा, जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आपको आके डिटेल वगैरह दे दूंगा। ओके गाइस, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो हंक डॉट ए पी के वो था एप्लीकेशन वो डिकम्पाइल हो चुका है। गाइस मुझे जो है लगभग दो से तीन मिनट लगे हैं। ये ओवरऑल आपकी जो फ़ोन की परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है, क्योंकि गाइस क्या है ना कि कंपाइलिंग, रिकम्पाइलिंग, डिकम्पाइलिंग वगैरह जो ये प्रोसेस है ये सब बनाए गए हैं लैपटॉप पीसी के प्रोसेसर्स के लिए। फ़ोन के प्रोसेसर जो है इस काम के लिए नहीं बने, इस वजह से इसमें इतना टाइम लगता है। चलिए अब मैं आप लोगों को जो हमारी फाइल डिकम्पाइल है उसको मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलते हैं अपने फाइल मैनेजर में एंड यहाँ पे कुछ भी नाम का एक फोल्डर आ गया होगा। काइन मास्टर मैंने आपको दिखा था ना, काइन मास्टर एंड इसके नीचे कोई फोल्डर नहीं था, अभी कुछ भी नाम का एक फोल्डर आ चुका है। हम जाते देखिए गाइस, तो यहाँ पे इतने सारे फोल्डर्स एंड फाइल्स वगैरह जो है आ चुके हैं। और ये जो ये गाइस हमारा जो हंक डॉट ए पी के था ना, हंक एप्लीकेशन जो था उसी के जो है ये डिकम्पिलेशन जो है सब फाइल्स वगैरह हैं। आ, उसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं Android manifest dot X M L है, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, देन डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे इसके फंक्शंस जो है देख सकते हैं। जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये इसके फंक्शंस हैं। तो इस तरीके से आप लोग जो है किसी भी एप्लीकेशन को डिकम्पाइल कर सकते हैं एंड उसके अलावा फिर आप जो है इस एप्लीकेशन को यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। कस्टमाइज़ करने के बाद फिर आप उसको रिकम्पाइल कैसे करें, अब मैं आप लोगों को वो बताऊँगा, ठीक है। तो हम जो है इसी कुछ भी जो है ना फोल्डर हमने देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, समझाता हूँ एक बार। तो ये जो hunk hunk dot A P K था इसको हमने डीकम्पाइल किया, मतलब इसको खोला। खोलने के बाद जो है हमने इसको रख दिया एक कुछ भी डॉट कुछ भी फोल्डर में, ठीक है। तो कुछ भी फोल्डर में हमने इसको रख दिया। अब हम जो है कुछ भी फोल्डर है ना जो गाइस, इसको हम रिकम्पाइल करेंगे। तो रिकम्पाइल करने का मतलब क्या हुआ, हम इसको वापस से ए पी के में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है ना। तो यही होगा, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट कर देते हैं अपना जो रिकम्पिलेशन जो प्रोसेस है उसको। तो रिकम्पाइल के लिए हम सिंपली कमांड टाइप करनी पड़ती है, मैं आपको बताता हूँ क्या कमांड है। तो हम लिखेंगे ए पी के मोड। गाइस सभी कमांड्स की डॉक्यूमेंट मैं बना के अपलोड कर दूंगा, इसकी वन क्लिक डाउनलोड लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, हाइफन। तो गाइस जैसे हमने डीकम्पाइल के लिए डी का यूज़ करते हैं वैसे हम रिकम्पाइल के लिए आर का यूज़ करेंगे, क्योंकि रिकम्पाइल का पहला वर्ड क्या है, आर।
ठीक है। देन स्पेस करेंगे, फिर हाइफन आई एट्रीब्यूट डालेंगे हम, हाइफन आई स्पेस करेंगे, फिर स्लैश, फिर S D card. S D card हमने क्यों डाला, क्योंकि हमें जिस फाइल को रिकम्पाइल करना है तो वो एस डी कार्ड में ही है, ओके। और किस फाइल को हमें रिकम्पाइल करना है, कुछ भी डॉट ए पी के, क्योंकि हमने अभी अभी इसी को तो वो क्या था ना, डिकम्पाइल किया था, तो अब हम वापस से इसको रिकम्पाइल करेंगे, यानी कि दोबारा से जोड़ेंगे, खोलने के बाद वापस से जोड़ेंगे। तो स्लैश और हमारा जो फोल्डर था उस फोल्डर का हम यहाँ पे नाम डाल देंगे कुछ भी, ओके, कुछ भी। तो गाइस याद रखें, कुछ आपको जो है फोल्डर का नाम डालना है, किसी एपीके का नाम नहीं डालना। जैसे हमने यहाँ पर जो है ना एपीके का नाम डाला था क्योंकि हमें इसको खोलना था, लेकिन अब ये तो पहले से खुला पड़ा है, वो भी फोल्डर में खुला पड़ा है भाई, तो हमें जो है इसको एपीके में कन्वर्ट करना है। तो हम किसी फोल्डर को ही तो एपीके में कन्वर्ट कर सकते हैं ना, है ना, किसी एपीके को एपीके में थोड़ी ना कन्वर्ट करेंगे, किसी फोल्डर को ही तो एपीके में कन्वर्ट करेंगे ना। तो इसलिए हम जो यहाँ पे कुछ भी फोल्डर डालेंगे, स्पेस लिखेंगे, देन हमारा जो कुछ भी फोल्डर है, अब इसको जो है हमें एपीके में कन्वर्ट करने के बाद आउटपुट कहाँ चाहिए, हमें वो लिखना है। अब तो हम हाइफन ओ डालेंगे, यानी कि हमें आउटपुट चाहिए, कहाँ पे चाहिए, स्लैश एस डी कार्ड के अंदर ही चाहिए। एस डी कार्ड के अंदर कैसे जब हम कुछ भी डॉट कुछ भी जो है ये फोल्डर, इसको हमें एपीके में कन्वर्ट करना है ना, तो अब यहाँ पे सिंपली किसी भी एक एप्लीकेशन, कोई भी एक नाम चूज़ कर लेंगे जो नाम हमें इस डिकम्पाइल्ड फाइल को कंपाइल करने के बाद चाहिए। तो मैं आप लिख देता हूँ hunk hunk T V one two dot, और गाइस डॉट ए पी के ज़रूर लगा देना क्योंकि हम जो है यहाँ पे डॉट ए पी के फाइल बना रहे हैं, किसी भी डिकम्पाइल फाइल को रिकम्पाइल कर रहे हैं और यहाँ पे डॉट ए पी के फाइल बना रहे हैं, इसीलिए हम जो है डॉट ए पी के ज़रूर लगाएंगे, ठीक है। तो हंक, ओके, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गलत लग दिया, टी वी को टी सी लिख दिया, T V one two dot A P K, ठीक है। तो बस अब क्या होगा कि अब मैं आपको एक बार और दिखा समझा देता हूँ। तो अब ये जो है ना कुछ भी डॉट ए पी कुछ भी ये फोल्डर, तो ये तो उसको डिकम्पाइल, इस जो हंक टी वी था, हंक वाला एप्लीकेशन था, उसको डिकम्पाइल करने के बाद जो है हमारा कुछ भी ये बना था। अब इसको हम रिकम्पाइल करेंगे ना तो वापस ये रिकम्पाइल होकर के एक एप्लीकेशन बन जाएगा जो बिल्कुल कैसा होगा, इसके जैसा होगा, हंक टीवी जैसा, लेकिन इसका नाम चेंज होगा क्योंकि इसका नाम मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया hunk TV one two dot A P K, ठीक है ना। इतना करना है, सिंपली कर देना एंटर। अब ये रिकम्पाइल हो जाएगा, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, डीकम्पाइल होने में कम टाइम लेता है और रिकम्पाइल होने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेता है, एक दो मिनट का फ़र्क होता है, ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं होता। तो जब तक ये रिकम्पाइल हो, जब तक मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। सो गाइस यहाँ पर जो है हमारा ये एप्लीकेशन रिकम्पाइल्ड हो चुका है, यानी कि एक डिकम्पाइल खुला हुआ एप्लीकेशन था, हमने उसको जोड़ करके एक एप्लीकेशन बना लिया है जिसका नाम हमने रखा था यहाँ पे hunk T V one two dot A P K, ठीक है। तो चलिए मैं आप, आप लोगों को वो एप्लीकेशन भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए वो एकदम अभी अभी आ गया hunk T V one two dot A P K. ये तो हमारा पहले ही था है ना, जिसको खोल के हम लोगों ने यहाँ पे ये कुछ भी कुछ भी बनाया था फोल्डर, फिर इसको हमने दोबारा से कंपाइल करके hunk T V one two dot A P K बनाया था, ठीक है। यानी आप लोग कंफ्यूज मत होना कि मैंने हंक एप्लीकेशन को ही क्यों चुना, इसलिए चुना ना, पहली बात तो इसका साइज़ कम है, उसके अलावा ये ऐप जो है ए पी के मोड से पूरा कंपेटेबल है। एंड गाइस मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ, कुछ एप्लीकेशन जो है हंग ए पी के मोड जो टूल है ना, इससे कंपाइल डी कंपाइल वगैरह नहीं होते, इससे सपोर्ट नहीं करते कुछ एप्लीकेशन, जैसे कि शेयर मी, शेयर मी एप्लीकेशन को अगर आप चाहोगे कंपाइल करना डी कंपाइल करना तो ये नहीं करता, ठीक है ना। तो इस तो कुछ एप्लीकेशन होते हैं, तो आप लोग मुझसे पूछने अगर कोई दिक्कत आती है फिर भी तो आप लोग मेरे इंस्टाग्राम पर जाके मुझसे DM कर सकते हो, चाहो तो फॉलो भी कर देना। तो गाइस यहाँ पे हमारा लेक्चर ये खत्म होता है। इसमें मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोग जो है वीके मोड का यूज़ कैसे करें बेसिक के लिए। बाकी एडवांस यूसेज जो है नेक्स्ट लेक्चर में मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो अभी के लिए इतने ही आप लोग सीखे, ठीक है गाइस। तो फिर ठीक है, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए गुड बाय।